भाई और बहनों, आत्मनिर्भर भारत के लिए Northeast का तेज विकास, Assam का तेज विकास बहुत ही आवश्यक है। आत्मनिर्भर Assam का रास्ता Assam के लोगों के आत्मविश्वास से होकर गुजरता है और आत्मविश्वास तभी बढ़ता है जब घर परिवार में भी सुविधाएं मिलती है और राज्य के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर भी सुधरता है। बीते सालों में इन दोनों मोर्चों पर Assam में अभूतपूर्व काम किया गया है। Assam में लगभग पौने दो करोड़ गरीबों के जनधन बैंक खाते खोले गए। इन्हीं खातों के कारण कोरोना के समय में भी Assam की हजारों बहनों और लाखों किसानों के बैंक खाते में सीधी मदद भेजना संभव हो पाया है। आज Assam की लगभग 40% आबादी आयुष्मान भारत की लाभार्थी है, जिसमें से लगभग 1.5 लाख साथियों को मुफ्त इलाज भी मिल चुका है। बीते 6 साल में Assam में टॉयलेट्स की कवरेज 38%, 38% से बढ़कर 100% हो चुकी है। 5 साल पहले तक Assam के 50% से भी कम घरों तक बिजली पहुंची थी, जो अब लगभग 100% तक पहुंच चुकी है। जल जीवन मिशन के तहत बीते 1.5 साल में Assam में 2.5 लाख से ज्यादा घरों में पानी का कनेक्शन दिया है। केंद्र और राज्य सरकार का डबल इंजन 3-4 वर्षों में Assam के हर घर तक पाइप से जल पहुंचाने के लिए काम कर रहा है। भाइयों और बहनों, ये जितनी भी सुविधाएं हैं, इनका लाभ सबसे ज्यादा हमारी बहनों बेटियों को ही होता है।
Assam की बहनों बेटियों को बहुत बड़ा लाभ उज्ज्वला योजना से भी हुआ है। आज Assam की करीब 35 लाख गरीब बहनों की रसोई में उज्ज्वला का गैस कनेक्शन है। इसमें भी लगभग 4 लाख परिवार एससी और एसटी वर्ग के हैं। 2014 में जब हमारी सरकार केंद्र में बनी तब Assam में एलपीजी कवरेज सिर्फ 40 प्रतिशत, फोर्टी परसेंट ही थी। अब उज्ज्वला की वजह से Assam में एलपीजी कवरेज बढ़कर करीब करीब 99% हो गया है, 99% हो गया है। Assam के दूर दराज वाले इलाकों में गैस पहुंचने में दिक्कत न हो, इसके लिए सरकार ने डिस्ट्रीब्यूटर्स की संख्या को भी काफी बढ़ाया है। 2014 में Assam में 330 एलपीजी गैस डिस्ट्रीब्यूटर थे। अब आज इनकी संख्या 575 से भी ज्यादा हो गई है। हमने देखा है कि कैसे उज्ज्वला ने कोरोना के समय में भी लोगों की मदद की है। इस दौरान Assam में 50 लाख से ज्यादा मुफ्त गैस सिलेंडर उज्ज्वला के लाभार्थियों को दिए गए हैं। यानी उज्ज्वला योजना से Assam की बहनों का जीवन भी आसान हुआ है और इसके लिए जो सैकड़ों नए डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर बने हैं, उससे अनेक युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है।